तो हम दूसरे पेजेस की बात करेंगे। दूसरे पेजेस पे जैसे मेरे पास में ये प्रॉपर्टी वाला पेज है, प्रॉपर्टीज़, राइट। अब इसमें ये वाला ब्लॉक तो सेम ही है, तो मैं ऐसा कर सकता हूँ कि यहाँ पर देखिए जैसे दूसरे पेजेस पे अगर हम जाते हैं तो मैं एक पेज क्रिएट करता हूँ पहले। यहाँ पर मैं प्रॉपर्टीज़ का एक पेज क्रिएट करता हूँ, बेसिक पेज बनाता हूँ एक प्रॉपर्टीज़ का, और यहाँ पर एड कंटेंट में मैं जाता हूँ और एड कंटेंट में जाने के बाद में मैं एक सिंपल बेसिक पेज पहले बना लेता हूँ प्रॉपर्टीज़ का। तो यहाँ पर मैंने बेसिक पेज बना लिया प्रॉपर्टीज़ और इसको सेव और पब्लिश कर दिया। सेव और पब्लिश करने के बाद क्या होगा कि जैसे अगर आप होम पेज की बात करोगे तो यहाँ प्रॉपर्टीज़ का एक पेज है, तो मेरे को स्ट्रक्चर में जाना पड़ेगा। ये मैं स्ट्रक्चर में जाऊँगा और स्ट्रक्चर में जाने के बाद में मेरे को मेन मेनू में जाना पड़ेगा, राइट। तो स्ट्रक्चर में गया मैं, मे मेनूज में गया और यहाँ पर मेन नेविगेशन में गया, इसको मैंने एडिट किया। एडिट करने के बाद प्रॉपर्टीज़ को मैंने एडिट किया, ये प्रॉपर्टीज़ एडिट हुआ और यहाँ पर जो है मैं इस वाले पेज को ऐड कर देता हूँ प्रॉपर्टीज़। ये मैंने प्रॉपर्टीज़ को ऐड कर दिया। अभी मैं होम पे जाता हूँ तो होम पे आप देखोगे यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ आ गया। अब इस प्रॉपर्टीज़ वाले पेज को हम ओपन करेंगे तो ये पेज कुछ इस तरीके से अभी दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब इस पेज पे मेरे को क्या करना है, मेरे को ये जो ब्लॉक आ रहे हैं ना, इन ब्लॉक को थोड़ा एडजस्ट करना है। मतलब मतलब फूटर का, मैप का ब्लॉक नहीं चाहिए मेरे को, तो मैं क्या करूँगा, ब्लॉक लेआउट पे जाऊँगा। ब्लॉक लेआउट पे जाऊंगा तो मैं स्ट्रक्चर में जाता हूं और ब्लॉक लेआउट पे जाता हूं, ठीक है। ये स्ट्रक्चर में गया मैं और ब्लॉक लेआउट में जाके कुछ इन ब्लॉक के लिए मेरे को कुछ रिस्ट्रिक्शन लगाने हैं, तो स्ट्रक्चर में गया मैं और ब्लॉक लेआउट में गया। तो स्ट्रक्चर में गया मैं और उसके बाद मैं स्ट्रक्चर में गया और फिर ब्लॉक लेआउट में गया मैं, और जो जैसे मेन नेविगेशन है, मेन नेविगेशन तो आएगा लेकिन स्लाइडर वाले ब्लॉक को मुझे कॉन्फ़िग करना पड़ेगा। तो मैंने स्लाइडर वाले ब्लॉक पे कॉन्फ़िग किया और शो द लिस्टेड पेज, तो शो द लिस्टेड पेज में मैं यहाँ पे कर दूंगा फ्रंट, यानी कि केवल फ्रंट पेज पे दिखेगा ये। अभी आप देखोगे प्रॉपर्टी वाले पेज को मैं रिफ्रेश करूंगा तो ये स्लाइडर नहीं दिखेगा यहाँ पे, राइट। तो देखिए स्लाइडर हट गया। अब ये दूसरा ब्लॉक है, मेरे को इसको भी कॉन्फ़िग करना है, तो मैं यहाँ से भी कर सकता हूँ। यहाँ कॉन्फ़िग ब्लॉक पे जाऊंगा और इसको भी केवल फ्रंट पे दिखाना है मेरे को, तो मैं यहाँ पर इसको फ्रंट पे कर देता हूँ, तो ये फ्रंट पे दिखेगा केवल। फिर से मैं पेज को रिफ्रेश करूंगा तो आप देखोगे ये ब्लॉक भी यहाँ नहीं दिखेगा। इसी तरीके से ये वाले ब्लॉक को भी मुझे केवल फ्रंट पे दिखाना है, है ना।
तो लेकिन इसमें एक कंडीशन है, कंडीशन ये है कि जैसे ये वाला ब्लॉक है, राइट, तो इसको भी मैं फ्रंट पे दिखाना, लेकिन ये क्लास इस रीजन पे लगी, तो हम क्या करते हैं, हम एक अलग फाइल बना लेते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे page front dot H T M L dot tick file इसको कॉपी करते हैं हम लोग, और हमारी जो फाइल है, फाइल कौन सी है हमारी, ये पेजेस है, इसको मैं कॉपी करता हूँ। यहाँ मैंने कॉपी की और इस फाइल को इसी फोल्डर में जाके मैं पेस्ट कर देता हूँ। कॉपी पेस्ट करने के बाद में जो नेम है वो रीनेम करके मैं page dash dash front dot H T M L dot tick कर देता हूँ। ऐसा करने से क्या होगा, ऐसा करने से ये होगा कि ये जो फाइल है ये केवल फ्रंट पेज पे चलेगी, बाकी दूसरे पेजेस पे दूसरी फाइल चलेगी। ठीक है, अभी मैं, मैंने ये कर दिया। अभी मैं एक बार कैशे क्लियर कर देता हूँ। तो मैं दस सी आर किया मैंने। अभी इससे होगा क्या, इससे ये होगा कि जो हमारा प्रॉपर्टी वाला पेज है, जैसे एक बार मैं इस पेज को रिफ्रेश करूंगा प्रॉपर्टी वाले पेज का, तो इस पे मुझे इस वाले रीजन की कोई ज़रूरत नहीं है। मतलब जो प्रॉपर्टी वाला पेज है मेरा, उस पे मेरे को ये फूटर ही चाहिए, बस फूटर चाहिए, मेन कंटेंट एरिया चाहिए। तो मैं यहाँ पर ये वाली जो फाइल है इस पे जाता हूँ और यहाँ से मैं क्या करता हूँ, ये कॉन्टैक्ट रीजन को हटा देता हूँ। तो मैं इस कॉन्टैक्ट रीजन को यहाँ से डिलीट करता हूँ। अभी इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि ये, ये फाइल अलग चलेगी फ्रंट पेज पे और ये फाइल बाकी सारे पेजेस पे चलेगी। तो बाकी सारे पेजेस पे मेरे को कॉन्टैक्ट अस ब्लॉक की ज़रूरत नहीं थी तो वो मैंने हटा दिया। इसकी भी ज़रूरत नहीं है तो ये भी मैं हटा दूंगा। लेकिन हाँ, Properties Section की मेरे को ज़रूरत है और बेस्ट डील वाले सेक्शन की भी मुझे ज़रूरत नहीं है आई थिंक। अगर मैं फ्रंट पेज पे जाता हूँ तो ये फ्रंट पेज है और फ्रंट पेज पे ये बेस्ट वेस्ट डील नहीं, बेस्ट डील वाला ब्लॉक, बेस्ट डील वाले ब्लॉक की भी ज़रूरत नहीं है, तो हम लोग बेस्ट डील को भी यहाँ से हटा सकते हैं। तो मैंने बेस्ट डील को भी हटा दिया। अभी आप देखोगे मैंने सारे रीजन्स जो है उनको यहाँ से हटा दिया। अभी मैं यहाँ से इसको रिफ्रेश करता हूँ पेज को। सबसे पहले तो मैं एक बार आ, सबसे पहले मैं एक बार कैशे क्लियर करना था मेरे को, अभी मैंने किया नहीं, लेकिन हाँ मैं एक बार रिफ्रेश करता हूँ पेज को। तो आप देखोगे ये स्लाइडर, ये मेन नेविगेशन आ रहा है, उसके बाद में ये ब्लॉक आ रहा है। ये कौन सा ब्लॉक है हमारा, ये वीडियो कंटेंट ब्लॉक है। तो वीडियो कंटेंट ब्लॉक को भी मुझे यहाँ से हटाना पड़ेगा और ये देखिए फन फैक्ट को भी हटाना पड़ेगा और वीडियो कंटेंट को भी हटाना पड़ेगा, क्योंकि ये फ्रंट पेज का लेआउट है मेरा। वीडियो कंटेंट को भी मैं हटा देता हूँ यहाँ से और फीचर ब्लॉक को भी हटा देता हूँ यहाँ, यहाँ से। सिर्फ मुझे बैनर रखना है तो बैनर मेरे को चेंज करना है, बैनर जो है वो मुझे चेंज करना है। अभी मैं फिर से रिफ्रेश करता हूँ इस पेज को। सबसे पहले मैं एक बार कैशे क्लियर कर लेता हूँ और इस पेज को मैं एक बार फिर से रिफ्रेश करूँगा तो आप देखोगे कि वीडियो कंटेंट वाला जो ब्लॉक है, एक्चुअली ये जो ब्लॉक है वीडियो कंटेंट का, ये अभी भी आ रहा है वीडियो कंटेंट ब्लॉक। ये कहाँ से आ रहा है, एक मिनट, ये हेडर हो गया मेरा, हेडर के बाद में मेन बैनर हो गया और मेन बैनर के बाद में ये जो ब्लॉक है वो ये ये ब्लॉक तो चाहिए था हमको यहाँ पर, ठीक है। फुटर भी आ गया, ये वाला ब्लॉक भी आ गया, सिर्फ बचा हुआ है मेरा इस वाले ब्लॉक को भी हटाना है मेरे को। तो इस वाले ब्लॉक को हम लोग कैसे हटा सकते हैं वो मुझे चेक करना है। ये आ रहा है वीडियो कंटेंट से, तो वीडियो कंटेंट, वीडियो कंटेंट वाला जो ब्लॉक है वो उसको मुझे हटाना पड़ेगा। तो वीडियो कंटेंट वाले ब्लॉक के लिए मैं आ, ये यहाँ पे आप देखोगे तो वीडियो कंटेंट वाला ब्लॉक नहीं है, तो कैशे क्लियर करने के बाद एक बार मुझे इसको रिफ्रेश करना पड़ेगा। कैशे क्लियर हो गया है, एक बार मैं इस पेज को रिफ्रेश करूंगा तो देखिए ये आ गया एकदम वही हमारा लेआउट। अगर मैं इसको न्यू विंडो पे ओपन करके देखता हूँ तो देखिए यहाँ पर अब हमको क्या करना है, ये आ गया और ये आ गया। अब हमारा सिर्फ एक ब्लॉक मिसिंग है, वो हम लोग क्रिएट कर लेते हैं, और वो मिसिंग है हमारा ये वाला लेआउट। अगर मैं प्रॉपर्टीज पे जाता हूँ तो प्रॉपर्टीज पे मेरे को ये वाला जो ब्लॉक है ये मिसिंग है। अगर मैं इसको पूरा कॉपी करके यहाँ से ये पूरा एक स्टेटिक एचटीएमएल है, इसको मैं कॉपी करके और अगर यहाँ पे मैं यहाँ से मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ तो मैं पूरा कॉपी एलिमेंट किया मैंने। कॉपी एलिमेंट करने के बाद में ये पेज हेडर है, पेज हेडर यानी कि ये वाला जो मेन ब्लॉक है, अगर मैं होम पेज पे जाता हूँ एप्लीकेशन के तो ये मेरी एप्लीकेशन का होम पेज है, ये मेरी एप्लीकेशन का होम पेज है और इस होम पेज पे ये मेरा जो ब्लॉक आ रहा है, इस ब्लॉक के अंदर में का जो कंटेंट है यानी कि हेडर वाला ब्लॉक है। तो मैं स्ट्रक्चर में जाता हूँ, ये स्ट्रक्चर में मैं गया और मुझे यहाँ इसको कहाँ प्रिंट करना है, इसको मुझे प्रिंट करना है मेन बैनर में। तो मैं एक ब्लॉक क्रिएट करता हूँ, ब्लॉक लेआउट में जाता हूँ, ये मेरा ब्लॉक लेआउट है। ब्लॉक लेआउट में मेरे को मेन बैनर में जाके एक ब्लॉक क्रिएट करूंगा। यहाँ पर मैं ऐड कस्टम ब्लॉक लिखूंगा और ऐड कस्टम ब्लॉक में यहाँ पे मेरे को फुल, फुल एचटीएमएल लिखना पड़ेगा और फुल एचटीएमएल लिखने के बाद में यहाँ पे मुझे सोर्स में जाना पड़ेगा और सोर्स में जाने के बाद में यहाँ पर जो है वो मैं यहाँ पर यहाँ पर मुझे ब्लॉक का टाइटल देना है। तो ब्लॉक का टाइटल मैं दे देता हूँ यहाँ पर प्रॉपर्टीज बैनर वाला जो पेज है वो ब्लॉक का टाइटल मेरे को देना है। तो ब्लॉक का टाइटल में यहाँ पर दे देते हैं हम लोग प्रॉपर्टीज, राइट। ये टाइटल देने के बाद में इसको मैं सेव कर देता हूँ और इसको मुझे प्रिंट का करना है, तो इसको मुझे प्रिंट करना है ये वाले पेज पे, यानी कि प्रॉपर्टीज वाले पेज पे प्रिंट करना है। तो मैं प्रॉपर्टीज वाले पेज पे जाऊंगा, इसको यहाँ से मैं कॉपी करता हूँ और कॉपी करने के बाद में यहाँ पर जो है रीजन, रीजन में यहाँ पे मेन बैनर होगा और लिस्टेड पेज यानी कि केवल प्रॉपर्टीज वाले पेज पे मेरे को इसको शो कराना है। अभी मैं इसको सेव कर देता हूँ यहाँ पर।
बैक टू साइड करूंगा मैं, और यहाँ पर आप देखोगे तो ये आ गया ब्लॉक, लेकिन कुछ प्रॉब्लम है अभी, जैसे कि टाइटल आ रहा है तो टाइटल डिस्प्ले को मुझे हटाना है और यहाँ मैं सेव कर देता हूँ इसको। अभी ये वाला बैकग्राउंड नहीं आ रहा है, राइट, ये वाला बैकग्राउंड नहीं आ रहा है क्योंकि ये वाला बैकग्राउंड किस पे आ रहा है, पेज हेडिंग क्लास पे आ रहा है। तो अगर मैं यहाँ पे जो सीएसएस लगी है वो कहाँ लगी वो मुझे देखना पड़ेगा। मैं इंस्पेक्ट एलिमेंट करता हूँ, इंस्पेक्ट एलिमेंट करने के बाद में यहाँ पे आप देखोगे तो पेज हेडर, पेज हेडर के अंदर जो सीएसएस है वो अभी मुझे इस इमेज को डाउनलोड करना होगा। सबसे पहले इस इमेज को मुझे डाउनलोड करना होगा, तो ये इमेज मैं डाउनलोड करके सेव करना पड़ेगा। तो मैं जाता हूँ कंटेंट में, ये मैं कंटेंट में गया और कंटेंट में जाने के बाद में मैं जाऊँगा, कंटेंट में जाऊँगा, मीडिया में जाऊँगा। कंटेंट मीडिया में जाने के बाद में पेज हेडिंग बीजी को ऐड करना है, तो मैं ऐड मीडिया करूँगा, इमेज में जाऊंगा, इमेज में जाने के बाद में यहाँ पे मेरे को ऐड करना है ये ये बैकग्राउंड मैंने ऐड कर लिया। यहाँ पर मैं इस इमेज को पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पर मैं आ, लिख देता हूँ प्रॉपर्टीज और इसको सेव कर देता हूँ। सेव करने के बाद ये एक ब्लॉक आ गया मेरा। अब इसको मेरे को क्या करना है कि सीएसएस में जाना है। अभी ये कौन सी सीएसएस है पहले वो वेरीफाई करना है। तो ये सीएसएस मेरी जो है वो टेम्पलेट डॉट सीएसएस है, तो यहाँ मैं जाऊँगा और यहाँ जाने के बाद मैं सीएसएस में जाऊँगा, तो ये सीएसएस है मेरी। और इस सीएसएस में मैं जाने के बाद में यहाँ पर मेरे को पेज हेडर सर्च करना है। ये वाली क्लास जो है, ये वाली क्लास जो है जिसमें लिखा है डॉट पेज हेडिंग, तो मैं यहाँ जाता हूँ और सर्च कर लेता हूँ डॉट पेज हेडिंग, ये पेज हेडिंग है। और यहाँ पे जो है हम इस यूआरएल को पेस्ट कर देते हैं, ये हमारा यूआरएल आ गया। और आप देखोगे कि इसका इम्पेक्ट आएगा। इसको सेव करते हैं हम लोग। सेव करने के बाद यहाँ जाते हैं, यहाँ जाने के बाद मैं होम पेज पे जाते हैं, ये होम पेज आ गया। और होम पेज पे जाने के बाद में अगर मैं इस प्रॉपर्टीज को यानी कि ये वाले ब्लॉक को, तो देखिए ये आ गया, यहाँ पर ये पेज आ गया और हमारा ये वाला पेज भी रेडी हो गया। अभी मैं इस पेज को रिफ्रेश करता हूँ तो आप देखोगे ये वाला पेज भी हमारा रेडी हो गया। अब यहाँ पर पेजिनेशन नहीं आ रहा है क्योंकि वो कंटेंट कम है। अभी कंटेंट ऐड होंगे तो ये पेजिनेशन आ जाएगा और ये सेम ऐसा का ऐसा पेज हमारा यहाँ पर बन जाएगा। इसके बाद अब हमको डिजाइन करना प्रॉपर्टी डिटेल्स पेज। तो प्रॉपर्टी डिटेल्स वाले पेज में हमको बैनर चेंज करना पड़ेगा। अगर मैं प्रॉपर्टी डिटेल्स पेज की बात करूँ तो ये मेरा प्रॉपर्टी डिटेल्स पेज है। इस पेज में भी सेम बैनर मुझे लाना है, ये ये सेम है। और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, यहाँ पर मेरे को ये बैनर और इस तरीका का कुछ पेज है। ये वाला ब्लॉक तो मेरे पास ऑलरेडी बना है, तो मुझे ये वाला ब्लॉक यहाँ पे डिजाइन करना पड़ेगा।